आज आप लोग के साथ शेयर करेंगे बिना प्याज लहसुन से बना हुआ दही पनीर की रेसिपी, जिसे आप दोपहर का चावल के साथ या रात का रोटी का साथ भी खा सकते हैं। इसे बनाने में भी जितना आसान है और खाने में भी उतना ही स्वादिष्ट है। तो चलिए बिना बात किए बगैर शुरू करते हैं आज का recipe. Hi friends, good morning, welcome back to my channel BITHIKA KITCHEN. तो फ्रेंड्स, आज आएगी और एक नया रेसिपी लेके, तो आप लोग वीडियो शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। और अगर आप लोग को मेरा रेसिपी अच्छा लगता है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूले। तो दही पनीर के लिए पहले ले लेती हूँ पनीर। यहाँ पर मैं 300 ग्राम करीब पनीर ऐड किए। पनीर को अभी छोटा छोटा पीसेस से काट लेती हूँ। पनीर को काटने के बाद पनीर को भूनना है, तो इसलिए गरम कढ़ाई में रिफाइन ऑयल ऐड किए। तो अभी रिफाइन ऑयल में पनीर को भूज लेंगे। पनीर में अभी ऐड करती हूँ एक चुटकी हल्दी पाउडर। पनीर भुजा गया तो पनीर का भी तेल से एक एक करके निकाल लेती हूँ। और एक बात का ध्यान दीजिएगा कि पनीर भूजते टाइम पनीर जब तेल में डालिएगा, तेल को ज़्यादा गर्म करके तभी तेल में पनीर को डालिएगा, नहीं तो नीचे लग जाने का डर है। फिर गर्म पानी में पनीर को डाल के 15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। फिर 15 मिनट तक काजू बादाम और मगज के बीज को भी भिगो के रख देती हूँ। तो अभी रेडी करना है दही पनीर के लिए मसाला। तो दही पनीर के लिए पहले ले लेती हूँ दही। अभी दही में ऐड करना है पहले से जो भिगो के रखे थे मगज के बीज और काजू बादाम, उसी का एक पेस्ट बना ले। वही पेस्ट दही में ऐड किए। उसी का साथ ही साथ ऐड करती हूँ दो चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर। साथ ही मैं ऐड करती हूँ कलर के लिए तो आधा चम्मच कश्मीरी मिर्च और एक चम्मच मिर्चा पाउडर। अभी सभी इंग्रेडिएंट्स को एक साथ मिला लेंगे। कुछ देर तक सभी मसाला को दही के साथ अच्छे से फेंट लिए। तो अभी और फेंटना नहीं है, मसाला रेडी हो गया है। पनीर भूज के जो बचा हुआ तेल था, तेल में ऐड करती हूँ थोड़ा सा गरम मसाला। उसी के साथ ही साथ ऐड करती हूँ जो मसाला रेडी करके रखे मसाला को। मसाला के साथ ऐड करती हूँ थोड़ा सा पानी। जब तक ना मसाला से पानी ना सूख जाए तब तक मसाला को फ्राई करना है।
मसाला में से जितना एक्स्ट्रा पानी था सूख गया है और मसाला तेल भी छोड़ दिया है। तो अभी मसाला में ऐड करना है आधा कटोरी जैसा पानी। अभी गैस का आँच मीडियम करके पंद्रह मिनट तक छोड़ देंगे मसाला में से पानी अच्छा से उबलने के लिए। मसाला में से पानी अच्छा से उबल गया है तो अभी मसाला में ऐड करती हूँ भुजा हुआ पनीर। पनीर को मसाला के साथ अच्छा से पकने के लिए पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए पाँच मिनट बाद मसाला अच्छा से रेडी हो गया। तो अभी लास्ट में ऐड करती हूँ कस्तूरी मेथी, जिसमें स्वाद और बढ़िया सा हो जाता है। तो फ्रेंड्स, दही पनीर बन के रेडी हो गया है। तो आप लोगों को कम समय में एकदम आसान तरीका से निरामिष स्वादिष्ट दही पनीर की रेसिपी बनाना है तो इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करना। कैसा बना है मुझे कमेंट बॉक्स में बताना। तो आप लोगों को अगर मेरा रेसिपी अच्छा लगा होगा तो please do like share and subscribe to my channel BITHIKA KITCHEN। फिर आएंगे और एक नया रेसिपी के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहिए। Bye bye.